नमस्कार बच्चों। बच्चों, मेरे YouTube channel bio booster doctor Sumant Singh sir पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि एसर्शन रीजन की जो श्रृंखला मैंने शुरू की है, आज उस श्रृंखला में दूसरी कड़ी के रूप में मैं लेके आ रहा हूँ रेस्पिरेशन के 10 अच्छे एसर्शन रीजन के सवाल। बच्चों, ये जो सवाल होता है मैं खुद अपना बनाता हूँ एनसीईआरटी के लाइन से, ये किसी किताब में आपको नहीं मिलेगा, ये मैं खुद बना लेता हूँ, एनसीईआरटी किताब से बनाया जाता है। और मैं आपके लिए दो लाइन कह के मैं शुरू करूँगा। क्या कि जब आँखों में अरमान लिया, जब आँखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, है मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। 2023 में एमबीबीएस बनने के लिए ठान लीजिए, सब अच्छा हो जाएगा। बच्चों, शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो देखें, वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर और लाइक ज़रूर करें बेटा जी। तो चलिए मैं और आप शुरू करते हैं ये सुपर 10 क्वेश्चन एसर्शन रीजन के। आपको जैसा कि पता है, डायरेक्शन दिया ही हुआ है, 1 से 10 सवाल। In each of the following question, a statement of assertion A is given by corresponding statement of reason R of the statement. Mark the correct answer as. If both A and R are true and R is the correct explanation of A, तो आपका A हो जाएगा। If both A and R true but R is not the correct explanation of A, B हो जाएगा। If A is true but R is false, C हो जाएगा। If A is false but R is true, ये पहले से दिया हुआ है। अब चलिए सवाल की तरफ चलते हैं। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि ये लाइव सेशन है, आपको 5 से 7 सेकंड एक सवाल के लिए मिलेंगे, केवल 5 से 7 सेकंड, 5 सेकंड में ही जल्दी से जवाब आप दीजिएगा। पहला सवाल है एसर्शन रे, एसर्शन है glycolysis takes place in cytoplasm, reason है Krebs cycle takes place in mitochondrial matrix. जवाब दीजिए, 5 सेकंड आपके पास है। चलिए, तो ए बी सी डी चार ऑप्शन है, इसका जवाब हो जाएगा बी। दोनों सही है बेटा जी, लेकिन एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू है बेटा जी, एसर्शन है glycolysis is also known as EMP pathway, और रीजन है glycolysis worked out by three German biochemist Embden, Meyerhof and Parnas. A B C D चार जवाब हैं आपके, चार, अ, जवाब हैं, इनमें से एक जवाब देना है, पाँच सेकंड आपके पास है। चलिए तो आप लोगों के जवाब आ गए हैं, ये इसका जवाब ए हो जाएगा। ग्लाइकोलिसिस को ईएमपी पाथवे इसीलिए कहते हैं बेटा क्योंकि इसको तीन जर्मन बायोकेमिस्ट थे जिन्होंने इसको वर्क आउट किया था, एम्बडेन, मेयरहॉफ एंड परनास, इसीलिए इसको ईएमपी पाथवे कहा जाता है। तो ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ चलते हैं। एसर्शन इसमें oxidative decarboxylation is also known as link reaction. Reason है it connects glycolysis to the Krebs cycle. आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शन हैं और पाँच सेकंड है आपके पास। चलिए तो इसका जवाब भी क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बेटा, क्योंकि ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन को लिंक रिएक्शन इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो ग्लाइकोलिसिस को क्रेब्स साइकिल से जोड़ता है। तो आपका जवाब ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, आर की वैल्यू ऑफ प्रोटीन एसर्शन में है, आर की value of protein is zero point nine, reason में है आर की value of fats is zero point seven. A B C D चार ऑप्शन हैं आपके पास और पाँच सेकंड। चलिए तो जवाब आपका आ रहा है, इसका जवाब सही क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा बेटा। पहला भी सही है, एसर्शन भी, रीजन भी, लेकिन एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। Question number five, Krebs cycle is also known as TCA cycle. Krebs cycle को टीसीए साइकिल भी कहा जाता है, ये एसर्शन है। रीजन में first stable compound citric acid है three carboxylic groups. A B C D चार ऑप्शन है और पाँच सेकंड आपके पास। तो चलिए आपके जवाब आ रहे हैं, इसका हो जाएगा ए। मतलब क्रेब्स साइकिल को टीसीए कहते हैं, उसका एक कारण ये भी है बेटा कि वहाँ जो first stable compound citric acid होता है उसके बाद तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप हैं, तो इसका जवाब ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 6 है, glycolysis is common in both aerobic and anaerobic respiration. Krebs cycle takes place only in aerobic respiration. Question number 6, A B C D, चार ऑप्शन आपके पास, 5 सेकंड आपके पास। चलिए आपके जवाब आ रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं ये। इसका जवाब हो जाएगा बी। दोनों सही है बेटा, एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 7 है, देखिए citric acid is a 6 carbon containing compound और रीजन में alpha ketoglutaric acid is a 5 carbon containing compound. Alpha ketoglutaric acid is a 5 carbon containing compound. A B C D चार ऑप्शन है, 5 सेकंड है आपके पास। चलिए तो आपके जवाब आ रहे हैं, ये बिल्कुल सही जवाब इसका बी होगा। दोनों सही है बेटा, एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। Question number 8, in glycolysis net gain of 2 ATP takes place. Reason में है in aerobic respiration net gain of 38 ATP takes place. A B C D ये चार ऑप्शन हैं और 5 सेकंड आपके पास है। चलिए इसका जवाब बी हो जाएगा बेटा, दोनों सही हैं, एक्सप्लेन नहीं कर रहा है तो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ग्लूकोज एसर्शन में glucose the, uh, favoured substrate for respiration. Glucose is the favoured substrate for respiration. Reason है all carbohydrates are first converted into glucose before they are used for respiration. चलिए ए बी सी डी चार ऑप्शन हैं और 5 सेकंड है आपके पास। तो इसका जवाब हो जाएगा बेटा जी क्या, ए हो जाएगा। ये दोनों सही हैं और एसर्शन को रीजन सही से एक्सप्लेन कर रहा है। Next question, question number 10, R Q value of carbohydrate is 1 assertion में, रीजन में प्योर प्रोटीन्स और fats are never used as respiratory substrates. A B C D चार ऑप्शन है आपके पास, 5 सेकंड आपके पास है।
चलिए, तो आपके जवाब आ रहे हैं, इसका जवाब सही बिल्कुल है, बी है। तो ये दस क्वेश्चन हो गए बेटा जी आपके एसर्शन रीजन के, किससे? रेस्पिरेशन से। और मैं आपको बता दूं बेटा जी, कल तो नहीं लेकिन परसों एक फिर वीडियो आएगा एसर्शन रीजन पर दस सवाल, जिसका नाम है, चैप्टर का नाम है प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो मेरी आपसे विनती है बेटा जी कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो देखें, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पर शेयर करें बेटा जी, भेजें। तो ओके बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी।